मौलाना शहाबुद्धी ने मुख्य मंत्री को लिखा पत्र मदर्सा आलिया को दोबारा चालू करने के ख्वाहिश ज़दाते हुए दिये सुझाव सवाजवादी पार्टी को लगा बड़ा जटका राश्ट्रिय महासचे व्रवी प्रकाश वर्मा ने दिया इस्तीफा यातयात नियमों की खुलेया मुडाई जाये ही धजियान नेता ने चलती गाड़ी का दर्वाजा खोल बनाया वीडियो पेशापकान में दो कॉंस्टेबल सस्पेंड प्राथमिक जांच में दोनों कॉंस्टेबल पाए गए दोशी रोडवेज बस ने तारकोल से भरे टैंकर कुमारी टकर टकर लगने से बस में बैठे दरजन भर मसाफिर बुरी तरह जुलस करें नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खबर आपके साथ मैं हूँ अफीफा मलिक बरेली में मौलाना शहापुद्दीन ने अतिहासिक मदरसा आलिया राबपुर को लेकर मुख्य मंत्री को एक पत्र भेजा और मदरसा को दोबारा चालू करने की मांग उठाए मौलाना शहापुद्दीन ने अपने पत्र में कहा कि हम आपसे अनुरोद करते हैं कि अब दूद का दूद और पानी का पानी हो चुका है तमाम जाज और परताल होकर पूरी तस्वीर क्लियर हो चुकी है अब ऐसी सूरते हाल में मदरसा आलिया को दोबारा इस्थापित कराएं मदरसा आलिया की बिल्डिंग से पॉब्लिक स्कूल को हटा कर कहीं दूर जगह इस्थापित कराएं ताकि उस बिल्डिंग में दोबारा मदरसा आलिया काइम किया जा सके और शिक्षा के ख्षेत्र में दो बारा योगदान करने के लिए प्रयासरत हो आगे कहा गया कि एक उलेमा की कमिटी बना दी जाए और उन उलेमा को संचालन करने के लिए मदर्से की जिम्मेदारी दे दी जाए साथी जोहर विश्व विग्डियले से किताबे वापस मदर्सा आलिया की लाइबरेरी में रख दी जाएगा समाजवादी पार्टी के जनल सेकरेटी मुहम्मद आजम खाँ साहब ने वो कारनामे अंजाम दिये जो रहती दुनिया तक याद किया जाएगा जैसे एक इतिहासिक मदर्सा जो मदर्सा आलिया के नाम से जाना जाता था और उसकी पोजिशन ये हंगुस्तान में थी कि जिसको आक्सफोर्ड इनुश्टी और जामिया अजहर का धर्जा हासिए था मगर उसकी बर्बादी में और उसको तबाहकारियों में मदर्से का वजूद के खत्म करने में जो कलीदी कि दाराजा आजम खासा हमने अंजाम दिया है लोग सभा चुनाओं दोहजार चौबीस से ठीक पहले समाजवादी पार्टी के सामने एक बड़ी मुश्किल सामने आके खड़ी हो गई है समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय महासचेव और पूर्व सांसर्द रवी प्रकाश वर्मा ने अपने पज से स्तीफा दे दिया है लखीम पूर्खीरी से सपा के कद्दावर वरिष्ट नेता के स्तीफा देने से पार्टी को बड़ा जटका लगा है उन्होंने सपा के राष्ट्रिय अध्यक्ष और पूर्व मुख्य मंत्रिय के लिए श्यादव को इस्तीफा लिखा चर्चा है कि रवी प्रकाश वर्मा आप कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो सकते हैं वही राष्ट्रिय महासाच्चिफ के इस्तीफा देने के बाद से सफ़ा में हल्चलत मच गई समाल अभी पार्टी में पिछले कुछ वर्षों से परस्तियां बदल रही है मुलाइब सिंग्यादर जी ने इस पार्टी को तयार किया था विर्ष्था पर्वर्तन के लिए और इंसाफ की लड़ाई लड़ने के लिए लेकिन बीटे वर्षों में मुझे लगा कि यह रास्ता मदला है और आज की तारीव में जो सामप्रदाइक शक्तियां लखनों में दिलिम दोने ज़िए काइम है हर स्तर पर नाइंसाफी और जरुम बर रहा है लेकिन उससे लड़ने की वजाए उसके खिलाब करने के जनता की ताकत बनने के वजाए जो जिम्मेदार लोग है द्रस्ट अधिकारियों से मिली भगत करके बैठ गया है कि मैं इस संदम्ध में कई वार आक पूद्ध को लोगों को बताने कोशिश की आगरेकर आने कोशिश की लेगिसी नहीं कि मां बहुत सींईर आदमी थी मिरे करी 20-25 सारं पार्टी मकाम किया है मैंने और पार्टी को मैंने जमी तरं इस जंडे को जो है साइकल निषान पर घाँ नाव तक हर घर पर पहुंचा है जब ये दुरुशा हम देख रहे थे तो हमें बहुत दिखत लग रही थे हैं हमने माने अधर जी को बताने का प्रयास किया खबर उत्तरप्रदेश के जनपद अम्रोहसा हिसे है जहां युवाओं के साथ साथ नेताओं पर भी रील बनाने का खुमार इसकदर चड़ाय की यातायात नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रही है ताज़बामला अम्रोहा का है जहां गंगेश्वरी ब्लॉक प्रमुख भाच्पनिता राजेंर रखागरवनशी चलतीकार से बाहर निकलते हुए स्टंट कर रहे हैं ब्लॉक प्रमुक राजेश राजेंद्र खकरवंशी का चलतीकार की खिड़की खोल कर बाहल लटकते हुए वीडियो सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल भी हो रहा है। वही पुलीस वीडियो वाइरल होने के बाद भी कारिवाई करने से बच्चती हुई नजर आए। दोनों कॉंस्टिवल दोशी पाए गए हैं। इस वज़्जा से कारिवाई की गई हैं। बाकी जाच होने के बाद विभागे कारिवाई भी की जाएगी। अब भद्र वेहार करने वाले कॉंस्टिवल का नाम हेमंत कुमार और लोकेश राशपूत बताया जा रहा है जिनको कर दिया गया है। एक दर्दनाग सड़क हाथसा उस वक्त सामने आया जब तेज रफतार रोडवेस बस से गरमतार कोल से भड़े टैंकर में टककर मार दी। टैंकर लगने से टैंकर में उच्छे गरमतार कोल बस में बैठे दर्जन भर से ज्यादा मुसाफिरों के उपर जागिरा जिसकी पर चल रहा है ये पूरा मामला बिजनौर के सिवहारा धामपुर मार्ग गा बताया जा रहा है हाथसा होते ही गाउवासी और प्रधाग ने दोड़ कर सभी तारकोल में धुल से यात्रियों को किसी तरह बाहर निकाला और आनन्फानन में पास कही सीहसी अस्पताल में भरत की प्रदेश कॉंग्रेस अंतियक्ष अजयराय ने उनके दिवंगत पुत्र को श्रधान जली बेर्पिट की वहीं 2024 की लोग सभाचनाव की तयारियों पर बोलते हुए अजयराय ने कहा के प्रयाग राज और काशी में आने पर मैं काफी सो भागे महसूस कर रहा हूं इस द लोगों के खलाफ तुरंत कारिवाई करते हुए इन्हें गरफतार कर कठोर से कठोर कारिवाई की जानी चाहिए मैं अपनी तरीके से पूरी उत्तर प्रजेस के अंदा दोड़ा कर रहा हूं काम कर रहा हूं सब को जुड़ने का काम कर रहा हूं इलहाबाद विश्विद्याले में 400 प्रतिशत फीज बढ़ाने का मसला हो या छात्र संग बहाली और कुलपती की अवैद नियुक्ती हो कर दिया है विश्विद्याले के छात्रों चात्रों में अलजैस सम्राठ की रहाई से खुशी की लहर दिखाई बड़ी दीपावली त्योहार को लेकर जिला प्रशासन सक्त हो गया है शिवगर में हुई पठाके की घटना को लेकर प्रशासन सजग है जिलाधिकारी हर्षिता माथुर ने निर्देश पर सिटी मेदिस्ट्रेट प्रकाश चंद्र और सीओ सिटी आमेच सिंग ने पटाके कि दुखानों पर छाव विमारी की बदोका थानाक शेटर के कई दुकानों पर छाप पिमारी करते हुए कड़े निर्देश भी दिये गए City Magistrate प्रकाश चंद्र ने बताया कि दुकानों पर पहुँचकर सुरक्षा विवस्था के कड़े इंतिजाम है या नहीं और पानी बालू और फायर दिस्ट्रिब्यूटर की विवस्था की गई है या नहीं इसकी भी जाच की गई आ realise पर आग बुजाने के लिए और हम लोग को अंधित पानी जए और श्यू-टर नहीं था पानी यहां दिरू रखवाई यह और जो दो मानक है हरगाउं सीतापूर में एश्या प्रस्यध हरगाउं की बिर्ला ग्रूप की चीनी मिल अवद शुगर एंड एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड निनवीन सत्र दोहजार तेज से चौबीज के लिए पिराई करना का प्रारम कर दिया है उतरप्रदेश सरकार के नगरविकास राज्यमंत्री राकेश राठोर गुरू ने बतौल मुख्यतिती चीनी मिल का पूजन किया राजी मंत्री राकेश राठोर गुरु दे सुभाल लगभग आठ बजे मिलकी मशीनों और डोंगे का विधिवत पूजन करने के बाद मिलके डोंगे में गाड़ियों से गन्ना लेकर मन्तो चारण के बीच विधिवत शुभारम किया नगरविकास राजी मंत्री राकेश राठोर के साथ चीनी मिलके अधिशाशी अध्यक्ष एक दिक्षित ने भी पूजा में हिस्सा लिया जनपत बिजनौर के चांदपु के खेकड़ी में फाइनांस कंपनी के स्टाफ के साथ दबंगों ने जम कर मार पीड़ की इस फारदात से इलाके में दहशत कमा हो ले वही पीड़ितों ने पुलीस को शिकायटी पत्र देते हुए नियाय की गोहार लगाई गाउखेड की इलाके की रहने वाली एक महिला ने बताया कि वो क्रेडिट केर नेटवर्क लिमिटेड कंपनी में कामे करती है ये पूरा मामला किष्ट जमा करने से जुड़ा है पीड़ित को किष्ट जमा करने के लिए जाना था लेकिन वो अपने दवारा बताये गए समय तक किष्ट जमा करने नहीं पहुची वही रास्ते में दबंगो ने ग्राम खेड की के पास उनकी बाइक रोक कर अभधर वेवहार किया व्रांच मैनेजर दौरा विरोध किया गया तो दबंगो दौरा उनके साथ भी मार पीड की गई पीड़ितों ने दबंगो के विरोध थाना चांदपूर पुलीस को शिकायती पत्र देते हुए कारिवाई की मांग की है फिलाल इस पूरे मामले में पुलीस जाच परताल कर रही है उसी में तू लड़ा खबरों में फिलाल इतना ही जुड़े रहे हैं आज की खबर के साथ ताज़तरीन खबरों के लिए